अच्छा अच्छा, आपको स्मार्ट बनना है, आप आए हो इंडिया के सबसे smart podcast the Ranveer show Hindi clips के चैनल पर। Subscribe, hit that like button और ये वीडियो को शेयर कीजिए।
आप हिस्टोरियन हो सर, और आपने जितनी भी किताबें पढ़ी है, I would allow you to start the story जहाँ भी आपको सही लगे। आ, शायद मे बी मुगल एरा से स्टार्ट करते हैं कि तब पाकिस्तान में क्या हो रहा था।
तो आ, ये जो पूरा जो पूरा कॉन्फ्लिक्ट है, it is essentially religious and cultural conflict. ये पूरा कॉन्फ्लिक्ट धर्म मजहब के बेसिस पर हुआ है।
जी।
पार्टीशन धर्म और मजहब के बेसिस पर हुआ था। तो इसके रूट्स एक हज़ार वर्ष के आसपास के पहले की बात है। विद the पहले अरबिक इन्वेजन्स हुए सिंध में और थोड़े बहुत सक्सेसफुल रहे वो।
जी।
बिन कासिम नाम का एक अलेजेडली एक, एक व्यक्ति था जो आया था और उसने थोड़ा इन्वेड किया और कुछ पार्ट सिंध के कॉन्कर किए। उसके बाद सेंट्रल एशिया से मैसिव वेव्स ऑफ इन्वेजन आए तुर्कों के, टर्किक लोगों के, जो इवेंचुअली जिनको मुगल कहा। तो पहले दिल्ली सुल्तनत बनी और ये तुगलक आए और लोधी आए। क्रोनोलॉजी उल्टी सीधी होगी लेकिन these are the names. तो इन्होंने धीरे धीरे भारत में वेस्टर्न रीजन में पहले कब्जा किया, सबसे पहले गांधार में कब्जा किया जिसको फिर अफगानिस्तान कहने लगे, राइट। और वेस्टर्न रीजन मतलब सिंध और ये सब रीजन्स। और धीरे धीरे चार पांच सदियों तक वो हमारे लोग लड़ते रहे उनसे। ये एक सप्ताह में उन्होंने भारत को कॉन्कर नहीं किया है, तीन सौ चार सौ साल लगे उनको ये करना है। बहुत बार बार उन्होंने अटेम्प्ट किया और धीरे धीरे आए। फिर उन्होंने नॉर्दर्न इंडिया को कॉन्कर किया, वहाँ पर उन्होंने अपनी अपनी सल्तनत की स्थापना की और फिर धीरे धीरे मुगल एम्पायर इवेंचुअली इसमें से इमर्ज हुआ। हमारे सारे यूनिवर्सिटीज डिस्ट्रॉय कर दिए, लाइब्रेरीज जला दिए, ये सब सत्य है। अब इसको इससे हम छुप नहीं सकते, ये सब हुआ है। हमारे सारे टेम्पल्स तोड़ दिए और बहुत सारे अट्रॉसिटीज हुए रिलीजियस रिलीजन के बेसिस पर। और अफगानिस्तान पूरा धीरे धीरे कन्वर्ट हो गया और पंजाब में भी ये सब हुआ एंड सो ऑन। तो ये बैक स्टोरी है जो पार्टीशन के समय जो हुआ उस उसका पुराना बैक स्टोरी है। फिर मुगल सल्तनत की स्थापना हुई, बाबर ने शुरू किया। फिर हाँ बाबर था राइट शुरुआत में, यस बाबर था, फिर हुमायूं था एंड सो ऑन, अकबर आया बाद में। और धीरे धीरे ये ये सल्तनत बहुत बड़ी हो गई। फिर एटीन सेंचुरी में मराठा एम्पायर ने दिल्ली सल्तनत को डिस्ट्रॉय कर दिया, पूरी तरह से वाइप आउट कर दिया मोर और लेस भारत से, और अफगानिस्तान तक भारत को लिबरेट कर दिया मराठा एम्पायर ने। फिर उस समय भारत में सिर्फ ईस्ट में एक छोटा सा रीजन था, कलकत्ता जो आज कहते हैं, वहां पर british लोगों का रूल था। अब इन्होंने धीरे धीरे अपना आ, मैं बहुत फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ, अपना टेरिटरी बढ़ाया उन्होंने, और मराठा एम्पायर में जो इनर स्ट्रगल था, इनर कॉन्फ्लिक्ट था, उसके ऊपर प्ले करके एंग्लो मराठा वॉर्स हुए और इवेंचुअली ये जीत गए।
नहीं नहीं श्योर। हम्म।
और उन्होंने तो लोग ऐसा मानते हैं कि मुगलों को british ने हराया है, ये बात सच नहीं है। मुगलों को मराठास ने हराया था और मराठा एम्पायर को डिस्ट्रॉय किया british ने, और फिर उनके उन्होंने अपना british राज की स्थापना की भारत में।
हम्म। हम्म।
और british लोग ने क्या किया कि उन्होंने डिवाइड एंड रूल पॉलिसी का उपयोग किया, one caste against another caste. सबसे पहले कास्ट सिस्टम को उन्होंने ऑसिफाई किया, फिर वन कास्ट को एक दूसरे कास्ट से प्ले करवाया, एक रीजन एक लैंग्वेज को दूसरे लैंग्वेज से फाइट करवाया, फिर उन्होंने रिलीजन वर्सेस रिलीजन का ये किया। Obviously already existing fault lines थे भारत में, उन उसको उन्होंने एक्सप्लोइट किया,
और ये दुनिया भर ब्रिटिशर्स ने किया है, अफ्रीका में, अम, एशिया में, आ, मतलब यहाँ तक तमिलनाडु में भी द्राविडियंस और नॉन द्राविडियंस के बीच झगड़े करवाए।
हर जगह किया, हर जगह, हम्म, हर जगह। रुवांडा में जो हुआ ये भी इन लोग ने ही करवाया था, जो नाइन्टीज़ में उनका जो इतना बड़ा भयानक जेनोसाइड हुआ था रुवांडा में, वो सब भी उसका रूट्स भी यही है।
हम्म हम्म। लोग अक्सर ये मानते हैं कि यूरोपियन इंपीरियलिज्म के विजेता यानी कि विनर ब्रिटिशर्स थे, यानी कि अलग-अलग यूरोपियन देशों में एक जंग चल रही थी कि किसके पास सबसे ज़्यादा टेरिटरीज है और सबसे ज़्यादा कॉलोनीज है, और वो जंग में ब्रिटिशर्स सबसे आगे चले गए।
हम्म हम्म हम्म
मतलब उनकी इंपीरियलिज्म की गेम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गई क्योंकि उनका लॉजिक था डिवाइड एंड रूल पॉलिसी, यानी कि दूसरी टीम में झगड़े करवाओ, खुद आप जीत जाओगे वो मैच।
जी हाँ, जी हाँ।
तो आ, ये स्पेसिफिकली आप कह रहे हो कि जब Maratha empire was at the top of Indian subcontinent, Maratha empire के बीच में जाकर divide and rule policy apply करी, फिर से झगड़े करवाए, उस टीम को थोड़ा सा वीकन कर दिया और फिर ब्रिटिशर्स ने इंडिया को टेक ओवर कर लिया।
हम्म। एक्चुअली मराठा एम्पायर जो था इतना बड़ा हो गया था और उसके अंदर ऑलरेडी इस पावर स्ट्रगल चल रहा था, इंटरनल डिविजन्स हो रहे थे, तो उसका उन्होंने फ़ायदा उठाया और उसको और एग्जाजरबेट किया और फिर they fought the Marathas and धीरे धीरे आई थिंक एटलीस्ट दो एंग्लो मराठा वॉर्स हुए और इवेंचुअली उन्होंने मराठा एम्पायर को डिसमेंटल कर दिया।
हम्म।
सो, भारत में जो मराठा एम्पायर था उसमें ऑलरेडी इंटरनल डिविजन्स थे, पावर स्ट्रगल्स चल रहे थे, पॉलिटिक्स चल रहा था, छत्रपति साइडलाइन हो गए थे, पेशवा ऊपर आ गए थे और बहुत कुछ ऐसा होता है एम्पायर्स में अनफॉर्चुनेटली।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसका उन्होंने फिर पूरा एडवांटेज लिया और ये ऊपर आ गए।
हम्म।